अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल दाओ के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे अंबर जिसकी वीडियो आलियान तक भी पहुंच जाती है। सुंबल जो कि इंतजार कर रही थी आलियान के ऑफिस से आने का, तो उसी वक्त अपनी नजरों के सामने देखती है कि किस तरह से आलियान हाथ मिलाता है आकर इस रिदा को, तब भी उसे अजियत ही मिली। अब ये वीडियो आकर वो फौरन से इस सुंबल को दिखाता है। वो ये सब देखकर हक्की बक्की रह गई। तो आलियान उसे कहता है, अच्छा मैं तो समझता था सिर्फ अलमास बेगम ही घटिया है, लेकिन ये नहीं मालूम था कि बेटी भी ऐसी है। ये सब देखकर उसे अजियत तो हुई थी, लेकिन आलियान की ये बात सुनकर उसे और भी अजियत हुई। समझ गई कि ये सारा किया कराया हम अपनी माँ का ही भुगत रहे हैं। तो मौका देखते ही अपनी माँ के घर आ जाती है, रोते हुए बातें सुनाती हैं। निशा के साथ साथ आपने पता नहीं किस किस मासूम लड़की को बर्बाद कर दिया, जिंदगी जहन्नुम बना दी उनकी, और अब अपनी माँ को जतला दिया। आज जो आपकी सारी औलाद भुगत रही है ना, वो सिर्फ आपका ही किया भुगत रही है। आपकी सजा हम काट रही हैं, जो हमारे हिस्से में रुसवाई, दुख और जिल्लत ही आई है। अब यूं ही बातें सुनाते हुए सुंबुल यहाँ से चली गई। अब आसिम जो ये सब कुछ खड़ा सुन रहा था, उसकी तो अब बर्दाश्त की हद खत्म हो गई है। आलियान पर भी गुस्सा आता है, इस अंबर पर भी गुस्सा आता है। उसके मरने से पहले मैं मर जाऊंगा। मामा आपने मुझे इस काबिल नहीं छोड़ा कि मैं आलियान के पास जाकर उसकी आंखों में आंखें डालकर उससे बात कर सकूं। और उसी वक्त नेहा को हुक्मन कह दिया, मेरा सामान पैक करो, हम जा रहे हैं अभी और इसी वक्त इस घर से। ये सुनकर अलमास बेगम तो और भी हक्की बक्की रह गई, मगर इसकी जिद और इसकी अना फिर भी नहीं नीचे होती। दुखी तो ऐसे बनती है जैसे सबसे बेचारी वही हो, उसने कुछ भी ना किया हो। उसी वक्त थक हार कर मायूस होकर नीचे सोफे पे बैठ गई। इतना बुरा तो मैंने कभी किसी के साथ नहीं किया जो कुछ मेरे साथ हो रहा है। मतलब अब भी उसे लगता है कि उसने कुछ भी गलत नहीं किया, हाँ बस थोड़ा सा बुरा किया है, लेकिन इसके साथ फिर भी बहुत ज्यादा बुरा हो रहा है। आलियान जिसने निशा की आवाज सुनाई आखिरी वॉइस नोट, तब भी अलमास बेगम उसकी अजियत का अंदाजा ही नहीं लगा सकी। उसे अब भी नजर आ रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने दुख। फिर यूं ही कुछ वक्त बीतने के बाद यहाँ पर आलियान जो कि खाने की टेबल पर बैठते ही नहीं, खाना नहीं खाता, मगर हाँ रिदा के साथ बातें जरूर करता है। बाहर बैठे दोनों बातें कर रहे हैं, तो यहाँ पर आलियान कोशिश करता है कि इस रिदा की सारी गलतफहमी वो दूर ही कर दे, यूं कहें खुशफहमी कि मैं उसे अपना लूंगा या शादी कर लूंगा। तभी वो बार बार उसे माजी की याद दिलाने लगी, तुम मुझसे प्यार करते थे, मुझे चाहते थे, फिर तुम आलियान इतना कैसे बदल सकते हो? तुमने मुझे धोखा दिया, तुमने शादी कर ली। आलियान बता देता है वक्त और हालात ने मुझे बदल दिया है। वो उसे कोई उम्मीद नहीं दिलाएगा कि अब भी वो उसे अपनाएगा। फिर यही रिदा होती है जो कुछ वक्त बीतने के बाद इस सुंबल को तलकीन करने लगी, सुंबल जिंदगी इतनी आसान नहीं होती, इतनी मुश्किल और अजियत में वक्त गुजारोगी तो जिंदगी तुम्हें और भी लंबी लगेगी। सुंबल जो कि सब कुछ एक्सेप्ट कर चुकी है, शायद मेरी जिंदगी में ये सब कुछ अजियत कफारा है उस गुनाह का जो मैंने किया ही नहीं। अब यूं ही उसकी हमदर्दी तो समेट ली जैसे कैसे करके, तो वो असल मुद्दे पर आती है। पता है तुम्हें आलियान ने मुझे क्या कहा है और मैंने उसे क्या जवाब दिया है? तो सुंबल इंटरेस्टेड नहीं होती ये बात सुनने में, और ख़ास तौर पर इन दोनों की बात सुनने में।
हालांकि अंदर से वो परेशान तो काफी है। हो सकता है यहाँ पर इस वक्त में भी ये रिदा फायदा उठाए कि वो सुंबल को वापस भेज सके, लेकिन होप्स ऑफ रिदा को ही यहाँ से चले जाना चाहिए और वो अपना बैग तैयार करके वापस बोरिया बिस्तर समेट कर चली जाएगी, क्योंकि यहाँ पर आने से और ख़ास तौर पर आलियान से मुलाकात के बाद, उसे जानने के बाद वो समझ जाएगी कि अब यहाँ पर उसकी दाल नहीं गलने वाली। हकीकत है रिदा ने जो कुछ उसकी वालदा के साथ किया बहुत गलत किया। मीन अपनी लालच में आकर अपनी खुशी की खातिर किसी की जान भी ले लेगी, वो भी जानबूझकर। और वहाँ पर अब अलमास बेगम और अंबर के पास सिवाय रुसवाई के कुछ भी नहीं बचता। यूं दोनों ही जैसे तन्हा रह जाते हैं। मगर होप सो ये आसिम घर छोड़कर नहीं जाएगा, मजबूर होकर जैसे कैसे रुक जाएगा। ऐसे में व्यूअर्स आपको क्या लगता है कि आसिम घर छोड़कर चला जाएगा? मज़ीद ड्रामाज रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.